Hello everyone, welcome back to channel ZORAWAR CLASSES. My dear friends, आज मॉर्निंग ही मैंने एक पोस्ट देखा जिसमें क्लेम किया गया कि ये जो बुक है अध्ययन मंत्रा की रोहित सर द्वारा, ये अमेजन पे नंबर वन ट्रेंड कर रही है। Not even in education sector but सभी सेक्टर्स में जितनी भी बुक सोल्ड आउट होती है नंबर वन, जो कि एक बहुत बड़ी अचीवमेंट होती है किसी के लिए भी। सो भाई हमारे भी कान खड़े हो गए, हमने भी सोचा कि देखा जाए यार ऐसा क्या है बुक में जो नंबर वन ट्रेंड कर रही है। सो, तुरंत जो है भाई हमने भी अपना पास वाले स्टोर पे गए और परचेज की। सो, यहाँ पे क्लेम करते हैं कि इन्होंने यूनिट वाइज एक्सप्लेनेशन दिया है as per the new pattern, जो नया सिलेबस आया है, पिक्चोरियल रिप्रेजेंटेशंस हैं इस बुक में, और दो पेडागोजिकल मॉक टेस्ट भी दिए गए हैं साठ साठ नंबर के। और क्लेम करते हैं कि इसमें समराइज्ड नोट्स मिलेंगे आपको एनआईएस, इग्नू और एससीईआरटी के, जो भी नए आपके सिलेबस हैं। बाइलिंगुअल ये बुक है, बाकी ये हेल्पफुल है आपकी पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी, उनके साथ साथ अगर प्रिंसिपल्स और वाइस प्रिंसिपल्स भी चाहते हैं वो भी इसको देख सकते हैं। सो भाई सबसे पहले मैंने इसको खोल के देखा तो एक चीज़ तो मुझे इसमें अच्छी लगी खोलते ही कि जो चीज़ इन्होंने क्लेम की है कि बाइलिंगुअल है वो यहाँ पे दिया हुआ है और बड़े अच्छे तरीके से दिया हुआ है। आप देख सकते हैं जैसे ये एक सेंटेंस खत्म होता है उसके बाद तुरंत उसकी हिंदी दी है। और ये हमारी आदत होती है कि हम ना क्वेश्चंस को भी एग्जाम में हिंदी इंग्लिश में पढ़ना चाहते हैं अगर हमारे पास टाइम, और करते हैं इस चीज़ को, ठीक है। और एज पर द सिलेबस है, जैसे कि रोल ऑफ टीचर्स वहाँ दिए हुए हैं, एक्स वाई जेड बहुत सारी चीज़ें हैं, तो काम किया हुआ है, ठीक काम किया हुआ है, अच्छा काम किया हुआ है। आ, बाकी बात करें आपके डेवलपमेंटल टास्क की, तो कोई माइलस्टोन कहता है ना, कोई डेवलपमेंटल टास्क कहता है, पता नहीं, लेकिन इन इन्होंने जिस तरीके से बताया मुझे वो चीज़ भी अच्छी लगी, ठीक है ना। मैंने भी काफ़ी मेहनत की थी डेवलपमेंटल टास्क जब बना रहा था। सो, इन्होंने इसके विशेषताएँ जो हैं वो बताई हुई हैं। उसके बाद चैलेंजेस हैजार्ड के रूप में दिए हुए हैं, वही फिजिकल एंड साइको साइकोलॉजिकल जो है आपके। और फिर फैक्टर्स बताते हुए वही रॉबर्ट जे हैविंगहर्स्ट की जो सिक्स स्टेजेस है वो यहाँ पे डिफाइन की हुई है अच्छे तरीके से, वही सारा लिखा हुआ है, ठीक है। और एक और जो चीज़ मुझे अच्छी लगी, I don't know वो चैप्टर खुलेगा मेरे से नहीं यहाँ पे, यस दिस वन, एफएलएन में लक्ष्यास दिए हुए हैं। लक्ष्यास जो है एफएलएन ने चार कैटेगरी में डिवाइड किए हैं, Bal Vatika, class one, class two and class three. तो यहाँ पे वो बताए हुए हैं प्रॉपर, और यहाँ से क्वेश्चन मेरे हिसाब से तो हंड्रेड परसेंट बनेगा। तो पहली बुक देखी है मैंने, वैसे मैं बहुत ज़्यादा बुक्स देखता नहीं हूँ, बट कुछ बुक्स देखी है मैंने जिसमें ये चीज़ नहीं बताई गई है, जो एफएलएन के निपुण ड्राफ्ट में दी हुई है। जैसे कि क्वेश्चन बन सकता है कि भाई बताओ सेकंड क्लास में एक बच्चा जो है पर मिनट कितने वर्ड्स बोल सकता है, तो तीस से पैंतालीस, ये एफएलएन के ड्राफ्ट में है, जैसे साठ है ना, जो हमारे कोर्स वाले बच्चे हैं उन्हें अच्छे से पता होगा कि मैंने बताया हुआ है। सो यस, रिकमेंडेबल बुक है, ईसीसी वगैरह बताया हुआ है बड़े अच्छे से, और जो क्लेम किया है वो चीज़ें दी हुई हैं, पिक्चोरियल रिप्रेजेंटेशंस भी हैं, जहां भी आप देखेंगे तो थोड़ा सा अच्छा लगता है। मेंटल हेल्थ आपका यूनिट थ्री का लास्ट वाला सेकंड लास्ट जो है टॉपिक है वो यहाँ पे कवर किया हुआ है। आ, बाकी एक और अच्छी चीज़ लगी थी कि पोस्ट और प्री इंडिपेंडेंस जितनी भी आपकी आ, क्या कहते हैं ना एजुकेशनल पॉलिसीज़ थी वो बताई हुई हैं। सो, ठीक है ओवरऑल मिला के मैं इसको 4.5 रेट करूँगा आउट ऑफ 5 अगर मेरे से कोई पूछे। और 0.5 इसलिए कि दो चार चीज़ें मैं मतलब मैं तो अपना दे रहा हूँ ना यार, एक्सपर्ट नहीं हूँ बट स्टिल मैं रिकमेंड तो कर ही सकता हूँ। तो एक दो चीज़ें हैं जो मेरे हिसाब से होनी चाहिए थी, otherwise this book is really good. और मैंने अभी तक ऐसी बुक सच में मतलब साइकोलॉजी जो है नया सिलेबस है उसके लिए नहीं देखी है। सो, अ, अगर गुड टू गो है, अगर आप चाहते हैं तो बिल्कुल ले सकते हैं इसको। अमेजन पे भी मिलती है शायद, और जैसे मेरे घर के पास मिल गई मेरे को तो वहाँ भी मिलती है। और कभी सर से मुलाकात हुई, मौका मिला तो भाई बताएँगे नहीं कि और क्या इसमें ऐड कर सकते हैं, अपना तो हमेशा <laughs> रहता है ना बताने का। सो that's it. सो अच्छी बुक है, आप you can go for it for sure. Okay, चलिए, आप मतलब रिग्रेट फील नहीं करेंगे लेने के बाद, जैसे, अ, कई पब्लिकेशंस की ले लेते हैं और हमें बड़ा कह रहा है यार पैसा वेस्ट, तो वो नहीं करेंगे एटलीस्ट, ये पक्की गारंटी है। ठीक है, अच्छी बुक है, ले सकते हैं। चलिए bye everyone, take care, God bless you all. और भाई एग्जाम डेट आई नहीं है अभी तक, तो फरवरी में एग्जाम मुश्किल ही लग रहा है, बाकी तो KVS है, बम फोड़ सकता है, 10 दिन पहले फोड़ दे, 15 दिन पहले, बट अभी के लिए बहुत मुश्किल लग रहा है। अच्छा ठीक है, चलो bye everyone, take care, God bless you all. और मिलते हैं रात को 9 बजे फिर अपनी आज की, अ, लाइव क्लास में with 15 questions of Pedagogy.